नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ आपके साथ नेहा। नवरात्रि के तीसरे दिन मां चन्द्रघंटा की पूजा की जाती है और व्रत भी रखा जाता है। मां के स्वरूप की सच्चे मन से पूजा करने से रोग दूर होते हैं, शत्रुओं से भय नहीं होता है और लंबी आयु का वरदान मिलता है। और इसी के साथ ही मां आध्यात्मिक शक्ति, आत्मविश्वास और मन पर नियंत्रण भी बढ़ाती हैं। मां चन्द्रघंटा शेर पर सवारी करती हैं और इन्हें दस हाथ, इनके दस हाथों में अस्त्र और शस्त्र भी हैं। जानेंगे आज और तीसरे दिन का महत्व कि क्यों तीसरे दिन मां चन्द्रघंटा की विशेष पूजा अर्चना की जाती है, माता के इस अवतार के बारे में और कैसे माता की पूजा की जाए और क्या आज के दिन का खास महत्व है। उसी के लिए हमारे साथ स्टूडियो में पंडित अरविंद पचौरी जी मौजूद है। पंडित जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। पंडित जी, सबसे पहले आपसे यही जानना चाहेंगे कि नवरात्रि के पावन पर्व चल रहे हैं, आज माता का तीसरा दिन है, आज के दिन की क्या कहानी है और मां चन्द्रघंटा की विशेष पूजा अर्चना कैसे की जाए?
दुर्गे स्मृता हर्षिभीतिमशेषजन्तो स्वस्तै स्मृता मतिमतीव शुभां ददासि। दारिद्र्यदुःखभयहारणिका त्वदन्या सर्वोपकारकरणाय सदार्धचित्ता। I N D twenty four के समस्त दर्शकों को जय माता दी। माँ चन्द्रघंटा जो है बहुत ही सहज और सरल शक्ति देव आरार्त वाणी को श्रवण करने वाली माँ चन्द्रघंटा है। माँ चन्द्रघंटा की साधना हम कैसे करें, माँ चन्द्रघंटा की क्या कथा है। माँ चन्द्रघंटा जो है, जिनके मस्तक पर चंद्रमा दैदीप्यमान हो रहा है, ज्वाजल्यमान हो रहा है, इस कारण माँ चन्द्रघंटा का चन्द्रघंटा नाम पड़ा। द्वितीय, जब समस्त देव दानव यक्षों में युद्ध छिड़ा और युद्ध अनेक वर्षों तक चला, जब युद्ध चल रहा था उस समय समस्त देवता आसुरीय शक्तियों के समक्ष निर्बल हो जाते हैं, परास्त हो जाते हैं, तो अपने स्वर्ग धाम को, वैकुंठ धाम को छोड़ करके यत्र तत्र भूतल पर भ्रमण करते हैं। समस्त देवता बहुत चिंतन मनन करते हैं कि अब हमें पुनः अपनी वह स्थान, अपनी वह गादी कैसे प्राप्त होगी। तब जो इंद्रलोक है, इंद्रलोक में महिषासुर नाम का जो दैत्य है वह उसका आधिपत्य जमा लेता है और समस्त देवताओं को बंदी बना लेता है, समस्त देवताओं के अधिकारों को छीन कर देता है। इस प्रकार का ज्ञात भगवान ब्रह्मा को ज्ञात होता है। भगवान ब्रह्मा विष्णु के पास जाते हैं। क्षीर सागर में शयन कर रहे भगवान विष्णु दोनों देव मिलकर के भगवान भोले बाबा आशुतोष शिव के समक्ष पहुँचते हैं। तीनों देवों में चर्चा परिचर्चा होती है। बड़े ही आरार्थ भाव से, द्रवित भाव से समस्त देव स्तुति करते हैं। त्राहिमाम त्राहिमाम त्राहिमाम। यदक्षर पदम भ्रष्टुम मात्राहीनं यद भवेत् तत्सर्वं क्षम्यताम देवी प्रसीद परमेश्वरी। हे भगवती पराम मामा जगत जननी हे भगवान भोले बाबा, हमें इस कष्ट से मुक्त कराइए। इस प्रकार की आरार्थ वाणी सुनकर के परस्पर देवताओं में चर्चा परिचर्चा होती है। और प्रथम ब्रह्मा जी के मुखारविंद से, ब्रह्मा जी के ललाट से एक तेज निकलता है। ठीक इसी प्रकार भगवान विष्णु के तेज से भी एक तेज निकलता है और भगवान भोले बाबा के तेज से भी एक तेज निकलता है। तीनों देव तेज इस धरातल पर, इस भूतल पर जैसे ही स्थापित होते हैं, एक बड़ा ही तीव्र और बड़ा ही तेज प्रकाश होता है और बड़ा ही भयंकर दिखाई देता है। तब भगवान भोले बाबा, भगवान नारायण, भगवान ब्रह्मा स्तुति करते हैं उस तेज को देख करके, उस दिव्य रूप को देख करके। तब एक मंद मंद मुस्कान के साथ एक भयंकर रूप वाली माँ भगवती का प्रादुर्भाव होता है, प्रकट होता है। शास्त्र कहता है, मार्कंडेय पुराण देवी भागवत महापुराण में आया है कि उस समय तीनों देवों के तेज के द्वारा निकलने के बाद तीन तेजों का दैदीप्यवान हुआ, जो महाकाली, महालक्ष्मी, महासरस्वती के रूप हैं। पर प्रारंभ में यह तीनों तेज एकत्रित हो जाते हैं। जैसे ही एकत्रित हो जाते हैं, विशाल काय शैल के समान यह दिखाई देते हैं और माँ भगवती अपनी जिह्वा को लहलहाती हुई बड़े ही आरार्थ भाव से उन समस्त देवों की वाणी को श्रवण करती हैं। तब ब्रह्मा, विष्णु, महेश समस्त दुख दर्द श्रवणपान करा देते हैं। देवी कहती हैं, मुझे आदेश दीजिए, मुझे क्या करना है। तब सारा वृतांत देवराज इंद्र, वरुण, यम आदि श्रवण कराते हैं और श्रवण कराने के बाद भगवती केवल एक बड़े ही सुंदर और सुशील मंद मंद मुस्कान के साथ उन समस्त देवों की वाणी को श्रवण कर रही हैं। तब देवताओं ने देखा कि भगवान विष्णु ने अपने चक्र सुदर्शन से निकाल करके एक सुदर्शन माँ भगवती को समर्पित किया। भगवान भोले बाबा ने त्रिशूल से एक अपना द्वितीय त्रिशूल निकालने के बाद उनको समर्पित किया। ऐसा समस्त देवों ने, इंद्र ने इंद्र फांस आदि, यम फांस आदि प्रदान की। विश्वकर्मा ने बड़े ही सुंदर सुंदर अस्त्र शस्त्रों को माँ भगवती को अर्पण किए। जब इस प्रकार का सब हो गया, तब इंद्र और विश्वकर्मा के द्वारा पुनः माँ भगवती को चंद्र एक घंटा प्रदान किया, जो घंटा इतनी ध्वनि दे दीप्यमान के साथ, इतना ज्वाजल्यमान जो हमारे शब्दों के साथ अकथनीय और अवर्णीय है, जिनका वर्णन हम शब्दों के साथ नहीं कर सकते।
हम्म।
जैसे ही इसका गुंजायमान अतल वितल सुतल तलातल रसातल महातल पाताल लोक और भूरलोक भरलोक स्वरलोक महोलोक जनोलोक तपोलोक सत्यलोक नाम, ऐसे चौदह भुवनों में इसकी जो है गुंजायमान हो गया। सारे देव दानव यक्ष किन्नर हाहाकार मच गया, त्राही त्राही मच गया। जब देवों की आरार्त बानी सुनी और माता से सभी ने प्रार्थना की कि हे भगवती, आप हमारे कष्टों का निराकरण कीजिए। तब माँ भगवती महिषासुर को ललकारती हैं। महिषासुर का दूत आता है, महिषासुर का मंत्री आता है, सेनापति आता है और सारा वृतांत सुनाता है जाकर के महिषासुर को कि इस प्रकार की एक देवी है, भयंकर वेशधारी हैं, दस हाथ हैं, अनेक अनेक भुजाएँ हैं, अनेक अनेक शस्त्र आभूषणों को धारण किए हुए हैं, मंद मंद मुस्कान के साथ आपको युद्ध के लिए ललकार रही हैं। ऐसा महिषासुर को जैसे ही ज्ञात होता है, महिषासुर भी भिन्न भिन्न प्रकार के रूप, मायावी रूप लेकर के छल छद में कपट द्वेष राग द्वेष वाले रूपों को लेकर के माँ भगवती जगत जननी के ऊपर प्रहार करती हैं, पर माँ तो माँ होती है। माँ बड़े ही सहज और सरल भाव से उन्हें स्वीकार करती है।
बिल्कुल।
उसके बाद माँ अपने अस्त्र शस्त्रों के द्वारा उसका मर्दन करती हैं और समस्त देवों को अपनी पुनः खोई हुई प्रतिष्ठा, खोया हुआ बल वापस प्रदान करती हैं।
हम्म। हम्म।
यह है माँ भगवती जो है चंद्रघंटा की कथा है। जी।
बिल्कुल पंडित जी, बहुत ही आसान तरीके से जो है आपने माता की पूरी कथा हमारे तमाम दर्शकों को बता दी है कि किस तरह से माँ ने अपनी शक्ति का जो है प्रयोग करके जो तमाम दानव थे उनका जो है नाश किया था। पंडित जी, अगर एक और बात की जाए, माता के इस दिन की बात की जाए, तो आज के दिन कैसे विशेष पूजा अर्चना कर कर माँ को मनाया जाए?
जी। माँ चंद्रघंटा का जब हम पूजन करें, माँ चंद्रघंटा के लिए हम सुंदर सुंदर व्यंजन बनाने के बाद दुग्ध आदि के व्यंजन शुद्ध घृत से अगर हम व्यंजन बनाते हैं और स्वपाकी यानी स्वयं के द्वारा निर्मित किया हुआ हम अगर व्यंजन माँ भगवती के समक्ष अर्पण करते हैं, माँ भगवती यथाशीघ्र प्रसन्न होती हैं। माँ भगवती को जासोन यानी रक्त जो लाल पुष्प होता है या कन्हर का जो पुष्प होता है या गुलाब का जो लाल पुष्प होता है आदि आदि माँ भगवती जगत जननी चंद्रघंटा को हम समर्पित करते हैं। माँ जगत जननी चंद्रघंटा यथाशीघ्र प्रसन्न होती हैं। यदि चेत हमारी बहन बेटियाँ विवाह की इच्छुक हैं, सुंदर दाम्पत्य जीवन का निर्वाह करना चाहती हैं, तब भी माँ, वह भी माँ भगवती चंद्रघंटा से प्रार्थना करें। निश्चित ही माँ चंद्रघंटा मनोवांछित फल को प्रदान करने वाली हैं और माँ चंद्रघंटा यश, कीर्तिमान, वैभव, संपदा आदि को प्रदान करने वाली हैं, समस्त विघ्नों का नाश करने वाली हैं। ऐसी चंद्रघंटा ने जो एक महिषासुर के विशाल काय सेना को क्षण मात्र में सिंहदुत्थाय कोपा धधड़ धड़ धड़ धावमाना भवानी, जैसे ही भगवती ने देखा अपने वाहन का परित्याग कर दिया और वाहन का परित्याग करने के बाद उस रण क्षेत्र में कूद जाती हैं और समस्त दैत्यों का क्षण मात्र में, निमिष मात्र में, जिसका समय का हम वर्णन नहीं कर सकते, इतने कम समय में समस्त सेना को नष्ट कर दिया और राक्षसों को पराजित कर देवों को अपना आधिपत्य प्रदान किया।
बिल्कुल।
ऐसी भगवती के समक्ष हम अगर कुछ भी प्रार्थना करते हैं, वो यथाशीघ्र प्रसन्न होकर के वह फल प्रदान करती हैं अपने भक्तों को, अपनी माताओं को, अपनी बहनों को, अपनी बेटियों के, अपने साधकों को। जी नेहा जी।
बिल्कुल पंडित जी, और एक और बात यहाँ सामने आती है कि आज के दिन अगर माँ की आराधना करें तो मणिपुर जो चक्र है वो हमारा मजबूत होता है और हमारे अंदर से भय का नाश भी हो जाता है।
मणिपुर चक्र की जागृति होती, जो चक्र होते हैं तो विशुद्ध जो हमारे ध्येय है, विशुद्ध जो ध्यान है, उसमें जाकर के मणिपुर चित्र हमारा समाहित हो जाता है।
हम्म।
जब हम नेत्रों को बंद करके माँ भगवती के समक्ष समर्पित होते हैं, हमारी आरार्त वाणी के साथ, हमारे भावों के साथ, हमारी पूजन सामग्री के साथ, हम जल के सिंचन चाहे मार्जन के सिंचन से, भगवती कहती है कि मैं भाव की भूखी हूँ, मुझे आपकी सामग्री नहीं चाहिए, मुझे आपका यश वैभव नहीं चाहिए, मैं भाव की भूखी हूँ।
हम्म। हम्म।
तो एक जो भक्त होता है, भक्त को भी एक भाव रखना चाहिए और वह भाव हो, यह होना चाहिए कि मंत्रहीनम क्रियाहीनम भक्तिहीनम सुरेश्वरो। हे माँ भगवती जगत जननी पराम्बा मात लोक की अधिष्ठात्री, मैं ना तो मंत्रों को जानता हूँ, ना क्रिया को जानता हूँ, ना अर्चन को जानता हूँ, ना हवन जानता हूँ, मैं आपकी स्तुति कुछ भी नहीं जानता हूँ। यदि चेत किसी प्रकार की कोई त्रुटि रह जाती है तो मुझे एक तुच्छ सा, नन्हा सा, छोटा सा, अबोध सा, अवज्ञ सा बालक समझ करके, आपका बालक समझ करके, जो एक अबोध सा बालक जब नन्हा सा बालक माँ की गोद में खेलता है तो उसके चरण माँ के उदर में लगते हैं, माँ के हृदय में लगते हैं, किस अंग में किस जगह स्पर्श करते हैं, उस प्रकार का उसे किसी प्रकार का क्षोभ नहीं होता है कि मैं अपने माँ को चरण प्रहार कर रहा हूं।
हम्म।
और माँ उन चरणों के स्पर्श मार्ग से आनंद में हो जाती है, प्रफुल्लित हो जाती हैं, प्रमुदित हो जाती हैं, प्रस्फुरित हो जाती हैं और बड़े ही भाव से, बल्कि दयार्द वाणी से, बड़े ही प्रेम स्नेह की भाषा से, उस दृष्टि से, दिव्य दृष्टि से देखती हैं और किरकाली जब बालक लगाता है तो माँ प्रसन्न होती है। ऐसे ही जगत जननी, यह जगत जो माता है, जगत की जो जननी है, वह भी उस बालक के इस भाव में रह करके जो भी साधना करता है उस साधना से माँ भगवती प्रसन्न हो जाती हैं और उसकी मनोवांछित जो कामना होती है उस कामना को पूर्ण करती हैं, चाहे वो रिपु के से संबंधित हो, शत्रु से संबंधित हो, शत्रु दमन से संबंधित हो, चाहे शासन सत्ता से संबंधित हो, चाहे राग द्वेष या किसी प्रकार की बीमारी से संबंधित हो, किसी भी प्रकार की समस्या है, जब एक बालक आरार्त वाणी के साथ उस प्रकाशमयी दिव्यमयी ज्योति के समक्ष जाकर के प्रार्थना करता है तो जिस प्रकार हम अंधकार में एक दीपक जला देते तो वहां प्रकाश दिखाई देने लगता है।
हम्म।
ठीक इसी प्रकार माँ भगवती के समक्ष जब हम जाते हैं तो उनके समक्ष जाने के बाद जो भी हम वाणी बोलते हैं वो सहज और सरलता से, बड़ी ही सुगमता से हमें उस भव सागर से पार करा देती हैं, उस कष्टों से मुक्त करा देती हैं। ऐसी माँ जगत जननी भगवती है और माँ तो माँ होती है।
बिल्कुल।
जी।
बिल्कुल पंडित जी, बहुत ही खूबसूरत वाणी आपकी भी और तमाम दर्शकों को भी लगता है सुन के काफी ज्यादा ज्ञान मिलता होगा जिस तरह से आप दर्शकों को बातें बता रही हैं। पंडित जी, इस नवरात्रि में उपवास का भी बहुत ज्यादा महत्व होता है। अगर उपवास की बात की जाए तो किस तरह से हमें रखना चाहिए और उसके नियम किस तरह से हमें पालन करना चाहिए उनका?
देखिए, शास्त्र कहता निराहारो यताहारो तन मनस्कौ समाहितौ। आप चाहें तो फलाहार करके भी रह सकते हैं, बहुत से निर्जला रहते हैं, बहुत से फलों को खा करके रहते हैं और बहुत से छप्पन प्रकार के व्यंजनों को खा करके भी व्रत करते हैं। बहुत से लवंग खा करके, बहुत से किसी एक फल, कोई पत्ते पर, कुछ, कोई तुलसी दल पर, कोई दुग्ध पर, भिन्न भिन्न प्रकार के, क्योंकि मुंडे मुंडे मत भिन्ना, भिन्न भिन्न प्रकार के मत हैं। लोग कहते हैं कि हम एक लवंग पर रहेंगे भगवती हमारी, तो ये भगवती के प्रति भाव होता है, एक दयालुता का भाव होता है, प्रेम और आस्था का भाव होता है। पर जो व्यक्ति सहजता से, सरलता से अपनी देह में, अपने शरीर में किसी प्रकार का कष्ट ना हो, अगर व्रत कर सकता है, व्रत संयम, नियम और संस्कार को समाहित करके बुद्धि और विवेक को जागृत करने के लिए होता है। व्रत से तात्पर्य, व्रत इस प्रकार भी कर सकते हैं कि हम व्रत करेंगे कि हमने व्रत किया है इन नौ दिनों में कि हम किसी से भी झूठ नहीं बोलेंगे। यह भी परम व्रत है, महाव्रत है, महा उपवास है। आपने कह दी हमारे द्वारा किसी की आत्मा को कष्ट नहीं पहुंचेगा, क्षोभ नहीं पहुंचेगा, या आपने व्रत कर लिया कि आज के बाद हम किसी असत्य का साथ नहीं देंगे, सदा सत्य पर चलेंगे, ये भी महाव्रत है। तो वह जो व्रत करते हैं, हम नौ दिनों में जो भोजन का परित्याग करके करते हैं, उस व्रत के लिए अगर हमको देखा जाए तो जितना अगर हम, हमारा शरीर सक्षम है, दक्ष हैं हम, कि हमें किसी प्रकार का देह कमजोर नहीं होगा, हमको आलस्य नहीं आएगा, तब हम व्रत कर सकते हैं, चाहे फल का लें, दुग्ध ले लें या लवंग ले लें। विशेष जो साधक होते हैं वो निराहार रहते हैं, एकदम ना जल लेते, केवल वायु के बल पर रहते हैं और शयन करते हैं।
हम्म।
भगवती के कमरे में भगवती की छवि के समक्ष, छटा के समक्ष जाकर के विराजमान हो जाते हैं।
हम्म।
निद्रा भी नहीं लेते, नींद भी नहीं लेते हैं। ऐसे भक्त, ऐसे शाश्वत भक्त, ऐसे मनीषी, हंस, परमहंस, साधु, संत, संन्यासी भी ऐसी साधना माँ भगवती की करते हैं। तो कहने का तात्पर्य नेहा जी, मैं यह कहना चाहूंगा कि व्रत अगर आप साध सकते हैं तो निश्चित व्रत करें। व्रत से तात्पर्य यह होता है कि आप विशेष भोजन ना लें, जिससे जब आप साधना करें, मंत्रों का उच्चारण करें, जप करें, अर्चन करें, मार्जन करें, तप करें, जो भी करें, ध्यान करें, तो आपका मन लगना चाहिए।
हम्म।
इतना आहार लेना चाहिए, चाहे आप फलाहार लें चाहे आहार लें, जो आपके चरणों की रति में, गति में किसी भी प्रकार की बाधा ना बने, भगवती के चरणों में ध्यान लगा रहे। इस प्रकार का जब आपका भाव रहेगा तो निश्चित ही आपके उस उपवास का, उस व्रत का, व्रत आपने रखा पर आपने बहुत सारा फलाहार कर लिया, उस व्रत का कोई मतलब नहीं, कोई फ़ायदा नहीं, है ना?
बिल्कुल।
जी।
बिल्कुल पंडित जी, क्योंकि कई कई लोगों को देखा है कि वो व्रत तो कर लेते हैं, नौ दिनों का पूरे व्रत करते हैं, लेकिन जैसे कि आपने बताया कि फलहार जो है काफी ज्यादा कर लेते हैं, जिसकी वजह से शायद कहा जाता है कि वो व्रत का उतना ज्यादा मान्यता नहीं हो सकती जितनी अगर हम एक सच्चे मन से आस्था करें। पंडित जी, अगर कई लोग ऐसे भी होते हैं गलती से जिनके व्रत जो है खंडित हो जाते हैं, अगर किसी से ऐसा हो जाता है, गलती हो जाती है, भूल चूक हो जाती है, तो उन्हें क्या करना चाहिए?
जब जागे तभी सवेरा जो कहते हैं, यदि चीज त्रुटिवश हम देह वाले हैं, हाड़ मांस का शरीर है, पंच तत्व का शरीर है, गृह कार्यों में, पूजन आदि के कार्यों में भी यह थक जाता है तो विस्मृत हो जाता है जब हम भाव में डूब जाते हैं।
हम्म।
यदि चेत अनजाने में हुआ है, जानबूझ करके हुआ कि हम किसी शादी पार्टी, किसी फ़ंक्शन में जाकर के हमने भोजन पान कर लिया है या भूख लगी हुई थी तब हमने भोजन कर लिया, तो वह व्रत व्रत नहीं कहलाएगा। फिर चाहे तो आप पुनः उस व्रत का पारायण करने के बाद दोबारा दो दिन का, पाँच दिन का, तीन दिन का, सात दिन का, जो भी आपका शेष दिवस इस नवरात्रि में रह जाता है, उन व्रतों को आप कर सकते हैं। पर त्रुटिवश हो गया है तो भगवती उन सारे व्रतों का या सारे जो खंडन होता है, जो भी गलतियाँ हो जाती हैं, जो भी त्रुटि हो जाती है, माँ भगवती सदा माफ करती हैं, क्षमा करती हैं। और उस समय भगवती के समक्ष यह भाव होना चाहिए, विसर्ग बिंदु मात्राणि पद पादाक्षराणि चा न्यूनानि चातिरिक्तानि क्षम्यताम परमेश्वरी। हे माँ भगवती, विसर्ग में, बिंदु में, मात्रा में, वाणी में, भोजन में, भजन में, शयन में किसी भी प्रकार की कोई त्रुटि अगर रह गई हो, हे जगदम्बा पराम मामा भगवती त्रिलोक की अधिष्ठात्री, हे रेवा, हे दुर्गा, हे काली, हे सरस्वती, मुझे वाणी, मुझे बुद्धि को प्रदान करने वाली, मेरे हृदय उर में विराजमान होने वाली, मेरे उदर में विराजमान होने वाली, आपके ही कारण ये आपकी माया है, आपकी माया से ही मुझे क्षुधा पिपासा की इच्छा हुई, तितिक्षा हुई, तब मैंने इसे पान किया।
हम्म।
भगवती जब इस प्रकार का आप भाव करेंगे कि आपने अगर कह लिया कि हमारी आत्मा में मां जगदम्बा परामा मां भगवती विराजमान है, जब भगवती हमारे हृदय और में है तो भूख किसको लगी?
हम्म।
उन्हीं को लगी। जब आप उनमें हो गए, उनके चरणों में आपकी रति हो गई, तो निश्चित आपकी गति सदगति को प्राप्त होगी।
बिल्कुल।
जी
बिल्कुल, बहुत ही खूबसूरत ये जो बात है आपने तमाम दर्शकों को बताई है, क्योंकि कई लोग जो ऐसे हैं, काफी ज्यादा लोग डरते भी है व्रत करने से कि अगर गलती से जो है कोई क्षति हो गई या व्रत जो है टूट गया तो क्या उसके दोष होंगे। लेकिन जैसे कि पंडित जी ने भी बताया कि माता का हृदय बहुत बड़ा है और माता अपने तमाम भक्तों को जो है पाप कर, माफ कर देती हैं। पंडित जी, कुछ छोटे-छोटे बच्चे होते हैं, उनमें भी जो है हमारी संस्कृति को लेकर एक भाव होता है और उन्हें लगता है कि हमें जो है व्रत करना चाहिए, लेकिन गलती उनसे भी हो जाती है क्योंकि वो छोटे बच्चे होते हैं, जाने अनजाने में उनसे गलती हो जाती है, तो उसके लिए क्या करना चाहिए?
देखिए, बालकों की जो त्रुटियाँ होती हैं, बालकों की जो गलतियाँ होती हैं, माँ भगवती बालक बालक तो जाकर के उनके समक्ष कुछ भी करें, किसी भी प्रकार की उद्दंडता करें, कुछ बालक जिद करते हैं, हट करते हैं, और वह बालक कहते हैं कि हम भी व्रत रहेंगे, हम भी ऐसे पूजन करेंगे, तो वो भला वो बालक क्या जाने कि क्या भगवती है, क्या देवी है, क्या देवता है, क्या साधना, कैसे जल चढ़ाया जाता है।
हम्म।
वह एक लालच में जाकर के करता है कि हमको प्रसाद मिलेगा।
हम्म।
अगर उधर उसके पेरेंट्स अगर नहीं देख पाते हैं, माता पिता नहीं देख पाते हैं, तो भगवती को भोग लगाने से पहले उसका पान कर लेता है। तो कहने का था, यहाँ कहते हैं हमारे शास्त्र कहते हैं यत्र यत्र च सर्वे देवी स्वरूपा वाला सर्वे श्री वाला। यहाँ पर हर बालक, हर बालिका भगवती का रूप है, देवता का रूप है।
हम्म।
तो भगवती तो उसमें समाहित है, उन देवता, उन बालकों में, नन्हे मुन्ने बालकों में समाहित है। तो भगवती उससे ज्यादा अधिक प्रसन्न होती हैं, उनसे कभी कोई त्रुटि नहीं होती है।
हम्म।
पर संस्कार के लिए कि हमारे संस्कार, हमारी सनातन संस्कृति परंपरा की धर्मध्वजा सदा लहराती रहे, हमारे बालकों को, हमारे परिवार को ज्ञात होना चाहिए उन नन्हे मुन्ने बालकों की दुर्गा क्या है, राम क्या है, शिव क्या है, गणेश क्या है।
हम्म। बिल्कुल।
तो इस प्रकार के कार्यक्रम और उनको कुछ हद तक यह कार्यक्रम करने देना चाहिए, पर बालक ना साधें। अगर कहते हैं हम रहेंगे, क्योंकि एक घंटा उनकी जिद रहेगी, दो घंटे जिद रहेगी, शाम को निश्चित ही उन्हें पिपासा या भुभुक्षा लगेगी, पान कर ही लेंगे।
हम्म। हम्म।
तो उनका किसी प्रकार की कोई त्रुटि नहीं होती है और भगवती उनसे कभी रुष्ट भी नहीं होती है, वो सदा आशीष प्रदान करती है।
हम्म। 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 बिल्कुल बिल्कुल।
जी।
पंडित जी, एक और बात हम जानना चाहेंगे, चूंकि हम उपवास के ऊपर ही हम बात कर रहे हैं, तो जो लोग व्रत करते हैं तो व्रत खोलने का सही नियम क्या है, किस तरह से हमें व्रत खोलना चाहिए?
व्रत खोलने के लिए सर्वप्रथम तो हम प्रथम दिन जब नवरात्रि का हम व्रत करते हैं तो पूर्णिमा जो तिथि होती है, उस तिथि के अमावस्या जो तिथि होती है, उस तिथि से ही हमें किसी भी प्रकार का ऐसा तामसी भोजन नहीं करना चाहिए और उसी समय हमें निश्चित कर लेना चाहिए कि हमको नवरात्रि का, शारदीय नवरात्रि का व्रत करना है। व्रत करने के बाद हमारी वाणी से, मन से, वचन से, कर्म से शुद्ध और पवित्र शुचिता के साथ यह विचार कर लेना चाहिए कि इन नौ दिनों में हमें हर चीज का ध्यान रखना है, विशेष रूप से किसी को कष्ट ना पहुंचे। और हमने इस प्रकार का जब व्रत किया तो उन नौ दिनों तक हम जब व्रत करते हैं तो क्रमशः देवी का जिस भी विधि के अनुसार, जिस भी दक्षता के अनुसार, आपके सामर्थ्य के अनुसार आप पूजन करें, खुद करें, ब्राह्मणों से कराएं, आचार्यों से कराएं, दुर्गा सप्तशती का पाठ कराएं, हवन कराते हैं, कन्याओं का पूजन करें, ब्राह्मणों का पूजन, साधु संत गौ आदि का पूजन करें। और हवन करने के उपरांत वही हम कन्याओं को भोजन, गौरियों को भोजन कराने के बाद माँ भगवती के समक्ष भी जो अर्पण किया हुआ भोग रहता है वहां से थोड़ी सी प्रसादी का पान करें और मंद मंद गति, धीमी गति से हमें फलाहार लेना चाहिए। ये नहीं कि आज नवरात्रि का नवमी तिथि है या दसवीं तिथि को जब हम पारायण करते हैं और जब हम व्रत का अगर पारायण करते हैं तो मूंग की दाल या मूंग की खिचड़ी के बाद छोटा सा लघु सा या भगर आदि के बाद सर्वप्रथम हमको जो पारायण करना चाहिए तो एकदम फलाहार, एकदम भोजन प्रसादी ग्रहण नहीं करना चाहिए।
हम्म।
नहीं तो हमारा जो विवेक, जो चित्त है, जो मनस स्थिति जो इंद्रिय की है, जो हमने साधना की थी, वह साधना धीरे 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 क्रमबद्ध तरीके से समाप्त हो जाती है। इसलिए हमें एकदम आलस्य आ जाता है और हमने सारे किए हुए कर्मों को हम भूल जाते हैं।
हम्म।
इसलिए क्रमशः छोटा सा लघु सा फलाहार या जो भी हम अन्न ग्रहण करते हैं वह करना चाहिए। उसके बाद द्वितीय दिवस में हमें परिपूर्ण रूप से जो हमारी नित्य क्रिया है, नैमित्तिक जो जीवन है, उस प्रकार हमें स्वल्पाहार आहार पाना चाहिए।
हम्म।
जी।
बिल्कुल पंडित जी, कई लोग ऐसे भी जो है अलग-अलग तरह से व्रत करते हैं, माँ को जो है प्रसन्न करने की पूरी कोशिश करते हैं। माता तो अपने तमाम भक्तों से प्रसन्न हो ही जाती हैं। अ, कई लोग पंडित जी ऐसे हैं जो सब कुछ त्याग कर उपवास करते हैं, जैसे कि जो चीजें हैं जो आजकल की दुनिया की आधुनिक चीजें हैं उनका वो नौ दिनों के लिए त्याग कर देते हैं और वो उपवास करते हैं, तो उन्हें किन खास नियमों का जो है पालन करना चाहिए?
देखिए, अगर उन्होंने किसी चीज का त्याग कर दिया है तो वह त्याग कर दिया, वह एक उनकी साधना है।
हम्म। हम्म।
बहुत अच्छी बात है कि उनकी श्रद्धा है, भाव है, लेकिन उस त्याग में हमें यह देखना होगा कि वास्तविक तो विशेष त्याग है कि नहीं, कहीं ऐसा तो, और इस प्रकार की एक अवस्था के बात करना चाहिए, एक दक्षता के बात करना चाहिए।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
अब आपकी कहीं फैक्ट्री, कहीं दुकान का आपको चिंतन लगा हुआ है, मनन लगा हुआ है, और आपका भगवती के चरणों में, भगवती के पूजन में नहीं, आपने दिखावे के लिए कह दिया कि हम भोजन पान नहीं करेंगे, दिखावे के लिए कह दिया कि हम कुछ बोलेंगे नहीं, लेकिन आपका मन आपके दुकान, आपके दफ्तर, आपके ऑफिस में लगा हुआ, आपकी फैक्ट्री में लगा हुआ है कि पता नहीं नौकर क्या कर रहा होगा, पता नहीं हमारा सेवक क्या कर रहा होगा, जो भी हमारे अंतःकरण में, तो वह भक्ति भक्ति नहीं कहलाती, वह भक्ति भगवती के चरण रति गति तक नहीं पहुंचाती, वह भक्ति उस मार्ग से भटका देती है।
हम्म। हम्म।
कुछ लोग दिखाने के लिए भी करते हैं और कुछ लोग जो करते हैं कि एक गुफा में, गुहा में एक रूम में बंद हो जाते हैं और भगवती की बांगमयी प्रतिमूर्ति जो रहती है, जिस भी धातु की हो, जो भी मूर्ति हो, जो भी छटा हो, जो भी छवि हो, उस छवि के समक्ष अश्रु की धारा बह रही है।
हम्म। हम्म।
और जब हम भगवती के चरणों में वास्तविक भाव से जब हम ध्यान लगाते हैं तो हमारा निश्चित ही समय का, टाइम का, निमिष का और भोजन का, फलाहार का, परिवार का, हम यह भी भूल जाते हैं कि हम किस जगह, किस स्थान में बैठे हुए हैं और हम भगवती की साधना या कितना समय निकल गया और उनके चरणों में हमारा इतना ध्यान उनके हृदय में समाहित हो जाता है कि अनेक, जैसे भगवान भोले बाबा कहते हैं, मग्न ध्यान रस दंड जुग पुनि मन बाहिर कीन।
हम्म।
भगवान भोले बाबा अगर एक बार समाधि लगाते हैं तो हजार कल्पों के बाद उनकी समाधियां खुलती हैं।
बिल्कुल।
जी, तो इसी प्रकार भक्त को, साधक को भी वास्तविक भाव से, प्रेम से और श्रद्धा के साथ ध्यान करना चाहिए, निश्चित उनको फल प्राप्त होता है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल, तो तमाम जितने भी दर्शक हैं उन्हें ये बहुत अच्छे से पंडित जी आपने बता दिया है कि किस तरह से जो है माता की साधना करें और किस तरह से अगर हम व्रत कर रहे हैं तो नियमों का पालन करें। पंडित जी बहुत बहुत शुक्रिया तमाम इतनी अच्छी जानकारी हमारे दर्शकों के साथ साझा करने के लिए, माता की कथा हमें बताने के लिए। तो चलिए दर्शकों, इसी के साथ हमारे इस खास कार्यक्रम में फिलहाल इतना ही। देखते रहिए IND24। नमस्कार।